नमस्कार मैं डॉक्टर श्रद्धा वसेश्ट आपका सबकी शिक्षा में बेहत स्वागत करती हूँ शिक्षा के शेत्र में हो रहे अच्छे कारियों की जानकारी मैं सबकी शिक्षा के माध्यम से हमेशा देते आई हूँ आज मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ एकलव्य आदर्ष आवासिय विद्याल्यों की लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से अपील करना चाहूंगी कि मेरे होसले को बढ़ाने के लिए इस विडियो को लाइक जरूर करियेगा और शिक्षा के शेत्र से सम्बंदित अधिक से अधिक जानकारी प्राप करने के लिए सबकी शिक्षा को सब्सक्राइब जरूर करियेगा एकलव्य आदर्ष आवासिय विद्याल्यों को एकलव्य मौडल रेजिडेंशियल स्कूल्स भी कहते हैं यह स्कूल पूरी तरह से रेजिडेंशियल अर्थात आवासिय हैं इन स्कूलों में निश्चुल्क शिक्षा दी जाती हैं कक्षा छटी से बारवी तक के बच्चे इन स्कूलों में पढ़ सकते हैं एकलव्य आदर्श आवासिय विद्याल्यों की स्थापना ST Children मतलव की अनुसूचित जन्जाती के बच्चों के लिए की गई ताकि वैग्रामीर और आदिवासी शेतरों में रहते हुए उच शिक्षा और रोजगार के मौके प्राप्त कर सके इन विद्याल्यों का मुक्य अदेश सिर्फ स्कूली शिक्षा ही नहीं बलकी अनुसंपूर्ण विकास है प्रतेक एकलव्य स्कूल में छटी से बारवी तक के 480 बच्चे पढ़ सकते हैं दाखिला एंटरंस टेस्ट के अधार पर होते हैं वे सारे बच्चे जो कक्षा पांचवी तक किसी रेकोगनाई स्कूल में पड़े हैं कक्षा छटी के दाखिले के लिए एंटरंस टेस्ट दे सकते हैं कक्षा छटी वे दाखिले के लिए उम्र 9 से 11 वर्ष के बीच की होनी चाहिए एंटरंस ग्रामीर और आदिवासी शेत्रों के प्रतिभवान बच्चों को ध्यान में रखकर तयार किया जाता है तब वे आदर्श आवासिय स्कूल क्या है? पॉम कब निकलेंगे? यह सब जानकारी का बड़िया तरीके से प्रचार किया जाता है इसी वज़े से इन स्कूलों की जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच रही है सरकार का यह फैसला है कि 2022 तक वे हर ब्लॉक में जहां 50 प्रतिशत या कम से कम 20,000 अनुसूचित जन जाती की जन संख्या होगी एक एकलवे स्कूल बढाया जाएगा एकलवे स्कूल नवोद्य स्कूल जैसे ही है कोशिश की गई है कि स्थान्य कला और संस्कृति को बचाया जाए और विभिन खेल और कोशल को ट्रेनिंग की मदद से बढ़ावा दिया जाए अगर हम 2011 के जनगर्ना आंकडों के अधार पर बात करें तो 564 में से 102 सब डिस्ट्रिक्स में एकलवे स्कूल खोले जा चुके है 462 नए स्कूल 2022 तक और खोल दिये जाएंगे तो यह थी एकलवे आदर्ष आवास्य विद्यालों की जानकारी आपको यह जानकारी कैसे लगी मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर बताईएगा यदि आप एकलवे आदर्ष आवास्य विद्यालों के बारे में और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें कि वह जानकारी क्या है मैं कोशिश करूँगी उस पर भी आपके लिए विडियो लाओ मैं फिर से कहना चाहूँगी कि शिक्षा के शेत्र से सम्बंदित अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए सबकी शिक्षा को जरूर सब्सक्राइब करें सबकी शिक्षा को सबस्क्राइब करना निशुल्क है आपको किसी भी वीडियो देखने का पैसा नहीं देना पड़ेगा अब मुझे डॉक्टर श्रधा वसिश को इजाज़त दीजिए नमस्कार